और अभी हम ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको उसी जगह से दिखा रहे हैं जिस जगह से ग्राम पुनौल के नदी में वो बच्चा मिला था। ये तमाम जितने भी एक बार भीड़ यहाँ देख ले हैं, सब लोग उस बच्चा को डीएम साहब से मांगने के लिए आए हैं और मैं उस जगह पे आपको दिखाने के लिए आया हूँ जिस जगह पे वो बच्चा इन लोग को मिला था। आप देख रहे होंगे कि एक छोटा बच्चा है, मात्र 1 से 2 दिन का वो बच्चा होगा। उसकी माँ पैदा करके इसी जंगल में, इसी झाड़ी में, इसी नदी में उसको छोड़ के चली गई थी। लेकिन भगवान स्वरूप ये आदमी जो देख रहे हैं ना, वो बच्चे को बचा लिए और बचाने के बाद उस बच्चे को नदी से निकाल के और घर ले आए। आइए तमाम लोग के साथ अभी हम उस जगह पे जाते हैं जिस जगह से उस बच्चे को उठाए थे। आइए आप लोग मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा और लाइव के माध्यम से आपको हम दिखाना चाहते हैं कि उस बच्चे को हम लोग कहाँ से उठाए थे। तमाम देख रहे हैं, एक बार इधर से आप लोग दिखाइए, इधर से वीडियो दिखाइएगा कि तमाम जितने भी इधर पूरे गांव के लोग साथ हैं और पूरे गांव के लोग यहाँ पे इसलिए उपस्थित हैं क्योंकि सबके मन में ललसा है कि वो बच्चा हमको चाहिए। देख सकते हैं पूरे गांव के लोग, पूरे गांव के इधर भी दिखाइएगा हर एक जगह। और मैं झाड़ी में जा रहा हूँ, अंदर जंगल में जाके आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि किस जगह से हम उस बच्चे को, जो कि यहाँ के ग्रामीण है, उस बच्चे को उठाए थे। देख सकते हैं कितना सुनसान जंगल है और उस सुनसान जंगल में हम लोग जा रहे हैं और दिखाने का आपको प्रयास के आगे दिखाइएगा, आगे बस बस रहने दीजिए, रहने दीजिए। एक बार देख लीजिए, यही वो जगह है जहां से उस बच्चे को उठाए थे। देख लीजिए वो थैला अभी भी पड़ा हुआ है, एक बार हट जाइएगा, देख लीजिए वो थैला अभी भी पड़ा हुआ है। अच्छा, बच्चा को कहाँ से निकाले थे?
जी सर, हमने वहाँ लेडीज की पर्दा है देखी, शमशान घाट भी है।
अच्छा, इधर शमशान घाट भी है, ये पूरा शमशान घाट है।
हाँ, शमशान यहाँ तक है सर, वहाँ तक शमशान
अच्छा, जब बच्चा रो रहा था तो सबको ये लगा होगा कि शमशान घाट पे हो सकता है कोई भूत प्रेत चिल्ला रहा होगा।
चिल्ला रहा है, तो उससे हमें थोड़ा सा भूत प्रेत से निडर रहते हैं, ये सब हमें टेंशन नहीं रहता।
अच्छा, उसके बाद अच्छा, हाँ
तो हम बोले, तो हमारे चचेरा भाई एगो मुकेश कुमार है, तो मुकेश कुमार के बोले कि ऐसी ऐसी बात है चल।
हाँ,
तो वहाँ जैसे वो आए यहाँ से,
अच्छा, बच्चा को कहाँ से उठाए थे आप? अरे दीजिए, मतलब इसी झाड़ी से। देख लीजिए, लाइव आपको दिखाना चाहता हूँ। ये पूरा एरिया जो आप देख रहे हैं जंगल, ये शमशान का एरिया है। यहाँ पे मुर्दों को जलाया जाता है और इसी जगह में उस बच्चे को मिला था। अगर ये भगवान बन के इस जगह पे नहीं आते, कहीं ना कहीं उस बच्चे का जान चल जाता। तमाम एक बार वीडियो पूरा दिखाइएगा हरे पूरे आदमी को। यहाँ पे पूरे जनसैलाब के साथ लोग इसलिए खड़ा है चूंकि यहाँ पे उस बच्चे को बचाने के लिए पूरे गाँव वाले लोग यहाँ पे समर्थन में है और वो बच्चा भी सदर अस्पताल में उसका इलाज चल रहा था। लोग डीएम साहब से विनती कर रहे हैं उस बच्चे को मुझे चाहिए और वो बच्चा वो मैं अपने गांव में मैं उस बच्चे को रखूंगा। क्या कहना चाह रहे हैं आप?
हाँ हम रखेंगे सर।
और उसके बाद बच्चा इसी थैला में बच्चा था।
थैला में था, देखिए वो काला प्लास्टिक बार बार बोल रहे थे, गलत चीज है, बोल नहीं सकते हैं सर।
अच्छा, वो काल काल, हाँ हाँ, अच्छा, जो भी उसमें हो, कुछ भी हो, अच्छा हाँ, उसके हाँ, उसके बाद मान लीजिए कुछ गलत चीज होगा, उसके बाद में इसमें मतलब बच्चा था, उस बच्चे को निकाले।
जो लेडीज उतना में समझ जाएगी। बच्चा था,
उसके बाद में ये भी भाई साहब थे जो कि वीडियो बना रहे थे, उस बच्चे का पिता आप बनना चाह रहे हैं।
हाँ, हम बना।
एक बार इधर आ जाइएगा, देख लीजिए इस झाड़ी से, इस नदी से उस बच्चे को निकाले और उस बच्चे का पिता ये बनना चाह रहे हैं, क्योंकि इनके पास दो बच्ची है और ये चाह रहे हैं कि भगवान का दिया हुआ वो बच्चा अगर मुझे मिला है तो मैं अपने पास उस बच्चे को रखूंगा, उसके बाद में उस बच्चे का पालन पोषण करूंगा। तमाम जितने भी यहाँ पे देख रहे हैं, शर्म आना चाहिए उस माँ को जो कि पैदा करके उस बच्चे को इस झाड़ी में ला के फेंक दिए। शर्म आना चाहिए उस बाप को, उस नालायक बाप को शर्म आना चाहिए जो कि उस बच्चे को पैदा करके और इस झाड़ी में ला के फेंक दिया है। और गर्व होना चाहिए इन लोगों को जो कि उस बच्चे को बचा के जीवन दान दिए हैं। उसके बाद में उस बच्चे को अपना घर का बेटा मानने के लिए ये उस बच्चे का पिता बनना चाह रहे हैं और सरकार से भी विनती करना चाह रहे हैं कि सरकार उस बच्चे को मुझे दे दिया जाए, मैं उस बच्चे का पिता बनूंगा और उस बच्चे का पालन पोषण करूंगा। देख सकते हैं एक बार पूरे तमाम जितने भी लोग यहाँ पे इसलिए उपस्थित है, सबका मांग क्या है एक बार जोर से बोलिएगा। क्या
बच्चा मुझे चाहिए,
सबका मांग क्या है? चाहिए ना बच्चा चाहिए, बच्चा चाहिए ना, बच्चा चाहिए ना।
बच्चा मुझे।
सबका मन में एक सवाल है, बच्चा चाहिए। और मैं डीएम साहब से एक बार विनती करना चाहता हूं कि जल्द से जल्द ये भगवान उस बच्चे के लिए भगवान बन के ये लोग आए हैं। आपसे मैं विनती करना चाहता हूं, आपको मैं उस जगह पे ग्राउंड रिपोर्टिंग दिखा रहा हूं जहां से कि बच्चा बरामद हुआ था और इसी झाड़ी से उस बच्चे को निकाला गया था। एक बार फिर मैं सरकार से विनती करूंगा जल्द से जल्द वो बच्चा इनको दे दिया जाए और फिर मैं आपसे मिलूंगा। और आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, लाइव में शेयर करके बताइएगा ये बच्चा इनको चाहिए कि नहीं चाहिए। और इन लोगों का एक बार तमाम हुजूम है, जिनको जिनको ये गांव का बच्चा चाहिए एक बार हाथ उठा दीजिएगा। आप लोग तमाम देख लीजिए, पूरा एक बार वीडियो दिखा लीजिए। पूरे जगह में हम लोग समर्थन में है, इस गांव में है, सबको ये बच्चा चाहिए। और लास्ट बार मैं बिहार सरकार और डीएम साहब से विनती करूंगा ये बच्चा इनको दे दिया जाए। जय हिंद।